आप देख रहे हैं लाइव सेवन।
नमस्कार, लाइव सेवन विशेष में आपका स्वागत है। मैं हूं ज्ञान रंजन। विशेष में आज हम चर्चा करेंगे पुलिस से फरार चल रहे टाइगर जयराम की हो रही घेराबंदी, होंगे गिरफ्तार। जी हां, जिस तरह से बुधवार को टाइगर जयराम नामांकन के बाद पुलिस के गिरफ्त में आए और उसके बाद पुलिस से अनुमति लेकर वो जनसभा को संबोधित करने के लिए गए और उसके बाद से वो कहाँ हैं किसी को पता नहीं है, फरार चल रहे हैं। इसके बाद से बोकारो जिला प्रशासन खास करके निर्वाचन विभाग रेस हो गया है और निर्वाचन विभाग के द्वारा एक नोटिस जारी की गई है। चार समाचार पत्रों में इस नोटिस को प्रकाशित कराया गया और जिसमें साफ तौर पर यह कहा गया है कि सात मई के ग्यारह बजे तक, लगभग ग्यारह बजे तक वो निर्वाचन पदाधिकारी से आकर के मिलें, मिलने का कष्ट करें। जाहिर है कि जिस तरह से पांच कार्यकर्ताओं को, जेबीकेएसएस के पांच कार्यकर्ताओं को पुलिस ने गिरफ्तार किया और उसके बाद से जेबीकेएसएस कार्यकर्ताओं के में जो आ, चल रहे हैं, जेबीकेएसएस के कार्यकर्ताओं के बीच जो आक्रोश चल रहा है, उसके बाद से इधर पुलिस महकमा भी पूरी तरह से एक तरह से यूं कहें कि सचेत हो गया है और जो जानकारी प्राप्त हो रही है वो कभी भी गिरफ्तार हो सकते हैं, उनकी गिरफ्तारी है। अब इसमें जो नोटिस जारी किया गया है उसमें कुछ बातें जो कही गई हैं, अगर उसे आप गौर करते हैं तो पहली बात ये कही गई है कि दो तारीख को, यानी जिस दिन उन्होंने नामांकन किया था, अब माफ़ कीजिएगा, नामांकन के दूसरे दिन दो तारीख को यानी कल गुरुवार को उन्हें दो मर्तबा निर्वाचन विभाग बोकारो जिला प्रशासन के निर्वाचन विभाग के द्वारा फोन किया गया, उन्होंने फोन रिसीव नहीं किया। इसके बाद ये कहा गया है कि जो उनके जो प्रस्तावक हैं, प्रस्तावकों का हस्ताक्षर संदेहास्पद है और ऐसी स्थिति में निर्वाचन पदाधिकारी फिर से प्रस्ताव-, प्रस्तावकों के हस्ताक्षर की जांच करेगा, इसमें उनका उपस्थित रहना अनिवार्य है। जाहिर तौर पर है कि जो जैसा कि कल जो चर्चा की गई थी कि क्या जयराम गिरफ्तार हो सकते हैं या जयराम का जो निर-, जो, आ, नामांकन किए हैं वो नामांकन रद्द हो सकता है, इन सारे विषयों पर कल विस्तार से चर्चा हुई थी। पार्टी के बड़े पदाधिकारी जो संजय मेहता हैं, जो हजारीबाग से चुनाव लड़ रहे हैं, जेबीकेएसएस के प्रत्याशी हैं, उन्होंने साफ तौर पर बताया था। और इसके अलावा झारखंड हाईकोर्ट के वरीय अधिवक्ता राजीव कुमार से जो बयान मुझे प्राप्त हुए थे, जो बयान उन्होंने दिया था, उस पर भी चर्चा हो चुकी है। लेकिन अब जो दूसरी चीजें सामने आ रही है, दूसरी बातें सामने आ रही है, वो ये है कि जो नोटिस जारी किया गया है उसमें कहा गया है, आ, ये नोटिस है उपायुक्त सह जिला निर्वाचन पदाधिकारी का कार्यालय बोकारो, निर्वाचन शाखा, नोटिस श्री जयराम कुमार महतो, पिता कृष्ण कुमार महतो, पता ग्राम मानटांड चितरपुर, पीओ प्लस थाना तोपचांची, जिला धनबाद, झारखंड को सूचित किया जाता है कि आपके द्वारा दिनांक एक पाँच दो हज़ार चौबीस को छः गिरिडीह लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र के निर्वाची पदाधिकारी के समक्ष तीन सेट में नामांकन पत्र दाखिल किया गया है। आपके द्वारा समर्पित नाम निर्देशन पत्र में उल्लेखित प्रस्तावकों में से सभी का हस्ताक्षर, सभी के हस्ताक्षर प्रश्न चिन्ह खड़े किए गए हैं, सभी का हस्ताक्षर संदेहास्पद प्रतीत हो रहा है, जिसका सत्यापन अधो हस्ताक्षरी द्वारा किया जाना आवश्यक है। इस संबंध में आपको अवगत कराने हेतु छह गिरिडीह लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र के सहायक निर्वाची पदाधिकारी द्वारा दिनांक दो पाँच दो हज़ार चौबीस को अपराह्न दो चालीस में नाम निर्देशन पत्र में उल्लेखित आपके mobile number seven five four three zero nine seven eight nine zero पर संपर्क किया गया एवं निर्वाची पदाधिकारी छह गिरिडीह लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र द्वारा अपराह्न अपराह्न तीन सैंतीस में आपके mobile number seven five four three zero nine seven eight nine zero पर संपर्क किया गया, परंतु आपके द्वारा फोन नहीं उठाया गया एवं आपके किसी प्रकार का प्रत्युत्तर भी प्राप्त नहीं हुआ। और इसके बाद कहा जाता है, अतः आपको सूचित किया जाता है कि यह नोटिस आपके नाम निर्देशन पत्र में उल्लेखित पते पर एवं चार दैनिक समाचार पत्रों में प्रकाशित की जा रही है। सूचना प्रकाशन के पश्चात आपके नाम निर्देशन पत्र में उल्लेखित सभी प्रस्तावकों एवं उनके वैध पहचान पत्र के साथ अधोहस्ताक्षरी के समक्ष समीक्षा की तिथि अर्थात दिनांक सात पाँच दो हज़ार चौबीस को पूर्वाह्न ग्यारह बजे से अपराह्न बारह तीस बजे के बीच उपस्थित होना सुनिश्चित करेंगे। ये मतलब जो निर्वाची पदाधिकारी के द्वारा है वो नोटिस जारी किया गया है, तीन अखबारों में दिया गया है, उनके घर पर भी भेजा गया है और ऐसे में चार अखबारों में, माफ कीजिएगा, चार अखबारों में नोटिस दिया गया है, उनके घर पर भी भेजा गया है। अब चर्चा ये हो रही है कि जिस तरह से जयराम महतो फरार चल रहे हैं, अभी तक जो आ, उस दिन शाम के छः बजे एक तारीख को नॉमिनेशन के बाद वो जनसभा को संबोधित करने गए, उसके बाद छः बजे से ये सूचना आम हो गई कि जयराम महतो पुलिस की गिरफ्त से फरार हो चुके हैं और उसके बाद पुलिस रात भर जो है सो छापेमारी करती है। पांच समर्थकों को उनका गिरफ्तार किया जाता है, जिसमें पांच लोग जो हैं उसमें रिजवान अंसारी हैं, फुरकान खान, फरजान खान हैं, विक्रम रवानी हैं, संजय मेहता हैं और एक अन्य कार्यकर्ता हैं जिन्हें गिरफ्तार किया जाता है। और इसके बाद जिस तरह से लगातार बयान पे बयान आ रहे थे, फरजान के भाई का जो बयान आया कि पुलिस तीन बजे रात में आती है घर पर, दरवाजा तोड़ कर वो घर में घुस जाती है, उनका भी मोबाइल लेकर चले जाती है, फरजान को गिरफ्तार करके चली जाती है। ये सारी चीजें जो है वो बातें सामने आ रही थी। लेकिन अब जिस तरह से निर्वाची पदाधिकारी के द्वारा ये नोटिस जारी किया गया है, उसके बाद से ये बातें साफ तौर पर दिख रही है कि सात तारीख के पहले अगर वो सरेंडर करते हैं या फिर कोर्ट से उनको कुछ राहत मिलती है तो अलग बात है, वो गिरफ्तार नहीं हो सकते हैं। लेकिन इस बीच जैसा कि उनके आ, सहयोगी संजय मेहता ने बताया था कि कोर्ट वे लोग मूव कर चुके हैं, उनके बेल के लिए कोर्ट मूव कर चुके हैं। और जैसा कि संजय मेहता ने यह भी बताया था कि जो उन्होंने नामांकन पत्र दाखिल करने के समय जिन जिन केस का उल्लेख किया था उनमें से सिर्फ नगरी थाना की कांड संख्या 48/22 को छोड़ करके बाकी सभी में जयराम महतो ने अपना बेल ले लिया है और जो एक बचा हुआ है उसको लेकर के भी वे लोग बेल की अपील कोर्ट में कर चुके हैं। अब देखना है कि वहां से बेल मिलता है या नहीं मिलता है। लेकिन इस बीच निर्वाची पदाधिकारी के रेस होने के बाद से, निर्वाची पदाधिकारी के द्वारा नोटिस सर्व करने के बाद, नोटिस को अखबार में प्रकाशित कराने के बाद से अब ये चर्चा आम हो चुकी है, क्या जयराम महतो गिरफ्तार होंगे या उनका निर्वाचन रद्द हो सकता है, उनका जो नामांकन है वो रद्द हो सकता है। अब ये चर्चा हो गई है इसलिए कि जो मूल चीज होती है स्क्रूटनी के समय अगर कुछ तथ्य गलत पाए जाते हैं जो नामांकन पत्र में भरे जाते हैं और स्क्रूटनी में वो तथ्य गलत पाए जाते हैं तो वैसी अवस्था में जो है आ, उनका नामांकन जो कैंडिडेट होता है उनका नामांकन रद्द हो सकता है। अब साफ तौर पर जिस तरह से ये कहा जा रहा है कि जो प्रस्तावक हैं उनके हस्ताक्षर में गड़बड़ियां का संदेह हो रहा है, उसमें ये लग रहा है कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ी है, तो प्रस्तावकों के हस्ताक्षर संदेहास्पद होने की बात कही गई है। अब उसकी जांच होगी और जांच के समय उनको भी उपस्थित रहना है, ये भी कहा गया है। तो जाहिर तौर पर कह सकते हैं कि जिस तरह से नामांकन के दिन रांची के एक डीएसपी और नगरी थाना की पुलिस बोकारो गई थी और बोकारो पुलिस के हेल्प से उनको गिरफ्तार करना था और गिरफ्तार उनको लिया भी गया था, पुलिस अपने कस्टडी में ली थी। लेकिन ये कहकर कि हजारों की संख्या, भीड़ की संख्या है, अगर वो उनको संबोधित नहीं करेंगे तो लॉ एंड ऑर्डर का मामला हो सकता है। और पुलिस को भी तत्काल ये लगा था उस समय कि हो सकता है कि ये लॉ एंड ऑर्डर का मामला हो जाए और इसके बाद पुलिस जो है उनको दो घंटे का समय दी थी कि आप जाकर के लोगों से मिलके फिर वापस आए, लेकिन वो वापस आए नहीं। इस बीच पुलिस को जो है उनके समर्थकों ने घेरे रखा और जयराम महतो वहां से फरार हो गए। लगातार सोशल मीडिया पर ये बातें आ रही है, जयराम समर्थकों के द्वारा बातें आ रही है कि जयराम महतो फरार नहीं है। अब सवाल तो ये भी उठने लगा है कि कानून का पालन करने के लिए, विधान बनाने के लिए जो संसद में जाते हैं, विधान बनाने की प्रक्रिया में शामिल होने के लिए जो सांसद बनना चाहते हैं, अगर वो अपनी पहली यानी ओपनिंग पारी में ही अगर कानून को धत्ता बताते हैं तो वो आगे क्या करेंगे, ये बातें भी अब चर्चा में आ गई है। और ये चर्चा कितनी दूर तलक जाएगी ये कहना मुश्किल है, लेकिन जिस तरह से अब जिला प्रशासन के द्वारा और निर्वाची पदाधिकारी के द्वारा ये नोटिस जारी किया गया है, इस नोटिस के बाद इतना तो तय मानिए कि अगर जयराम उपस्थित नहीं होते हैं आकर के निर्वाची पदाधिकारी के पास, तो उनके नामांकन प्रक्रिया में भी आ, कुछ जो है सो जो एक संदेह की बू आ रही है, जैसा संदेहास्पद हस्ताक्षर को ही बताया गया है, अगर स्क्रूटनी के समय वो उपस्थित नहीं होते हैं या जो डेट दिया गया है निर्वाची पदाधिकारी निर्वाचन पदाधिकारी के द्वारा, अगर उस डेट को उपस्थित नहीं होते हैं तो वो किसी भी तरह की एक्शन लेने के लिए स्वतंत्र होते हैं। इस बीच अब देखना यह भी दिलचस्प होगा कि अगर जयराम महतो कोर्ट मूव कर चुके हैं, उनके वकील कोर्ट में इस मामले को लेके गए हैं, बेल के लिए गए हुए हैं, तो अगर उनको वहां से बेल मिल जाता है, इसके बाद वो क्या आगे स्टेप उठाते हैं ये भी देखना होगा। लेकिन फिलहाल जो स्थिति बनी हुई है झारखंड की राजनीति में, नामांकन बाद के बाद से ही एक प्रत्याशी फरार नजर आ रहे हैं, उनके कई समर्थक गिरफ्तार हो चुके हैं, इसके बाद भी वो सामने नहीं आते हैं। कई तरह की बातें होती है, कई तरह के सोशल मीडिया पे कुछ कमेंट्स इस तरह के होते हैं जो सीधे तौर पर ये तो कहता है कि जयराम टाइगर है, वो डरने वाला नहीं है, जयराम जीतेगा, लेकिन उनको कम से कम कानूनी पहलू का पालन करना चाहिए, ऐसा मेरा मानना है। और कानूनी पहलू का पालन करें, अगर वो कोर्ट मूव करते हैं, कोर्ट से बेल मिल जाती है तो वेल एंड गुड, और अगर नहीं भी होता है तो जो कानूनी प्रक्रिया है उस प्रक्रिया के तहत उनको आगे बढ़ना चाहिए। निर्वाची पदाधिकारी के समक्ष जब स्क्रूटनी होगा तो उनको उपस्थित रहना है, उस समय उनके जो संदेह व्यक्त किया गया हस्ताक्षर को लेकर के, जो उनके प्रस्तावकों के हस्ताक्षर को लेकर के, उस पर उस समय भी उनको उपस्थित रहना चाहिए। अगर इस मियाद पर कि प्रस्तावकों के हस्ताक्षर में कोई गड़बड़ी है या कुछ पेपर, पेपर जो प्रस्तावकों के लिए जाते हैं उसमें कुछ कमी अगर नजर आएगी तो उनका नामांकन रद्द हो सकता है, ऐसी संभावना प्रबल दिख रही है। लेकिन ये ये अभी तक जो बातें हैं ये आ रही हैं, लेकिन ये तथ्य बहुत साफ है कि नामांकन <clears throat> कर लेने के बाद जब स्क्रूटनी के समय जो भी पत्र, शपथ पत्र दायर किए जाते हैं, इकरारनामा जो दिया जाता है, उनके ऊपर कितना केस है, कितनी लायबिलिटी है, कितने एसेट्स हैं, ये सारे चीज उन्होंने उसमें दिए हैं, डाले हैं। इसकी भी जांच हो जाएगी। जांच के उपरांत अगर ये चीजें सही हैं तो उस कैंडिडेट का नामांकन रद्द नहीं होता है। लेकिन एक चीज जो निर्वाची पदाधिकारी ने अपने नोटिस में डाल रखा है, उसके बाद से लगातार ये चर्चा आम हो गई है कि आखिर अब जयराम का आगे क्या होगा। बहरहाल आज के विशेष में इतना ही। आप हमारे साथ जुड़े रहें, हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।
आप देख रहे हैं Live7.